नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं NHPC लिमिटेड स्टॉक के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम अगर बात की जाए इस स्टॉक के ऊपर तो अभी के टाइम दोस्तों काफ़ी बड़ी गिरावट आज के इंट्राडे में देखने को मिली। लास्ट पिछले पाँच सेशन से भी बड़ी गिरावट रहने वाली है। फिलहाल दोस्तों गिरावट के पीछे की बड़ी वजह क्या होने वाली है वो भी जानने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम कंपनी के चार्ट पैटर्न पर क्या अपडेट निकल के आ रही है तो वो भी यहाँ पे जानने वाले हैं। तो जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और साथ ही साथ क्वार्टर फोर पहले कितनी जंप देखने को मिलेगी और कितनी गिरावट रहने वाली है। सबसे पहले प्राइस के रूप में अगर बात करी जाए तो अट्ठासी रुपये पच्चीस पैसे पर आज की क्लोजिंग रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की ओपनिंग काफ़ी पॉजिटिव थी तो नब्बे रुपये सत्तर पैसे के साथ ओपनिंग नजर आई थी। और बड़ी जंप की अगर मैं बात करना चाहूँ तो इक्यानवे रुपये चालीस पैसे तक आज के इंट्राडे की बड़ी जंप देखने को नजर आई थी। अब इस विपरीत दोस्तों अगर यहाँ पे देखा जाए तो ओपनिंग काफ़ी पॉजिटिव रही, पर दोस्तों जो क्लोजिंग के बाद अगर यहाँ पे ओपनिंग के कुछ देर बाद ही मार्केट पूरा क्रेश देखने को नजर आया था। टोटली इंडियन मार्केट की खासकर बात की जाए तो वो पूरा क्रेश देखने को नजर आया। तो अभी के लिए दोस्तों पैनिक होकर सेल करने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि अभी के टाइम कंपनी का जो टेक्निकली और फंडामेंटली जो डेटा देखने को मिल रहा है तो वो कहीं ना कहीं दोस्तों हमें एक जो गोल्डन चांस है वो प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि दोस्तों आगे आने वाले टाइम में दोस्तों कंपनी जो एक बड़ा रिटर्न पे आउट कर सकती है। अब इसके पीछे की क्या साइकोलॉजी होने वाली है, क्या रीज़न होने वाली है, तो कंपनी दोस्तों पीएसयू स्टॉक के तहत यहाँ पे आने वाली है। तो पीएसयू स्टॉक के तहत अगर कंपनी देखने को मिल रही है, साथ ही साथ जो लगातार कंपनी में बड़े जो रिटर्न्स यहाँ पे देखने को नजर आए थे एक सौ पंद्रह रुपये पिचासी पैसे तक बावन हाई के अंदर, क्योंकि दोस्तों कंपनी का छः महीने का रिटर्न अगर हम देखते हैं तो स्टॉक की जो प्राइस लगभग यहाँ पे देखा जाए तो चालीस रुपये से इस कंपनी का स्टार्ट लास्ट छः महीने के अंदर देखने को नजर आएगा और बड़ी जंप एक सौ पंद्रह रुपये पचास पिचासी पैसे तक देखने को नजर आएगी। अब इस जंप में दोस्तों अगर यहाँ पे हम इस चीज़ का अगर देखा जाए तो लास्ट एक महीने का डेटा काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल देखने को नजर आएगा, क्योंकि दोस्तों बड़ी गिरावट देखने को लास्ट एक महीने पर नजर आएगी, क्योंकि इस बीच तो अगर यहाँ पे काफ़ी वीक आंकड़ा भी देखने को नजर आया था। पर अभी मैं आप लोग को सजेस्ट करूँ कि दोस्तों अभी होल्डिंग बनानी काफ़ी आवश्यक होगी। रीज़न क्या देखने को मिला, क्योंकि दोस्तों आगे आने वाला जो नेक्स्ट मंथ है वो मार्च का महीना आने वाला है, तो मार्च के महीने में ऑलरेडी दोस्तों पैसों की जो कंगाली है वो हर एक इन्वेस्टर के पास रहने वाली है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा जो अंदाज़ा है वो हम लगा सकते हैं। साथ ही साथ जो अगला जो निकल के आता है कि दोस्तों दो अप्रैल के अंदर जो यहाँ पे जो है दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन देखने को मिलने वाले हैं। तो इलेक्शन के अंदर दोस्तों कौन सी पार्टी की सरकार बनती है वो सबसे ज़्यादा मायने रखने वाली है। तो इसलिए थोड़ा सा दोस्तों हम मिड टर्म की तरफ थोड़ा अपना जो प्रॉफिट है वो होल्डिंग पर बना सकते हैं। तो अभी के टाइम ज़्यादा से ज़्यादा जो होल्डिंग है वो मिड टर्म पे बनाने की आवश्यकता रहेगी। पर मेरा पर्सनल ओपिनियन ये कहता है कि दोस्तों आने वाली क्वार्टर फोर में दोस्तों इस स्टॉक की जो जंप है वो लगभग एक सौ चालीस प्लस क्रॉस कर सकती है। तो अभी का टाइम ज़्यादा से ज़्यादा जो आंकड़ा है जितना प्राइस गिरता है दोस्तों उसी प्राइस पर लो प्राइस से हम लोग को बाय करके एक अच्छी खासी होल्डिंग, होल्डिंग जो है स्ट्रॉन्ग बनाने की आवश्यकता रहेगी। पर फिलहाल दोस्तों इस गिरावट से डरने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि लगातार जो आंकड़ा है वो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव टारगेट्स को यहाँ पे हिट करता हुआ नजर आने वाला है। फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लेना।
साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम बात की जाए कंपनी के दोस्तों बेसिक डेटा के ऊपर, तो दोस्तों बेसिक जो डेटा निकल के आता है इसमें मार्केट कैप काफ़ी अहम होने वाला है अट्ठासी हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ का। अब मार्केट कैप को जो है वो काफ़ी पॉजिटिव देखने को नजर आ रहा है, पर अभी के टाइम कंपनी के ऊपर दोस्तों कर्ज की भी जो बड़ी समस्या मिल रही है, पर अभी के लिए इसमें दोस्तों पी एस स्टॉक अगर यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छा जो टेंशन लेने का जो कार्य है वो इस चीज़ में हम लोग को अवॉइड करने की आवश्यकता है, क्योंकि एक अच्छे स्टॉक की जो रिक्वायरमेंट होती है वो सबसे पहले अगर इस चीज़ में कहीं ना कहीं जो कमियाँ जो देखने को नजर आ रही है वर्तमान आंकड़ों के अनुसार, तो दोस्तों कंपनी की जो सेल्स की ग्रोथ वो काफ़ी पॉजिटिव होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए। तो सेल्स की ग्रोथ में दोस्तों अभी के लिए एक बड़ी गिरावट देखने को नजर आ सकती है। साथ ही साथ प्रॉफिट की ग्रोथ में भी दोस्तों पॉजिटिविटी होना आवश्यक है, हाई होना आवश्यक है। तो अभी के लिए पॉजिटिव जो प्रॉफिट की ग्रोथ है वो दोस्तों नॉर्मल देखने को नजर आती है। अब इस बीच दोस्तों होल्डिंग काफ़ी अहम होने वाली है। तो होल्डिंग में अगर हम बात करें तो दोस्तों कंपनी की जो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो सेवेंटी वन परसेंट की देखने को नजर आएगी। उस विपरीत लगभग पौने सात प्रतिशत की पब्लिक होल्डिंग, डी I की अगर बात की जाए तो तेरह पॉइंट चार चार प्रतिशत की, और साथ ही साथ एफ I पर अगर बात की जाए तो सात पॉइंट अड़तीस प्रतिशत की। पर अब उस विपरीत दोस्तों जो पॉजिटिव आंकड़ों में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी अहम होने वाला है तो पॉजिटिव देखने को नजर आ रहा है। रिटर्न ऑफ इक्विटी की अगर बात की जाए तो रिटर्न ऑफ इक्विटी दोस्तों अभी के टाइम लगभग ग्यारह प्रतिशत का कंपनी का देखने को मिल रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रॉफिट है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों पी रेशियो दो पॉइंट इक्यावन का देखने को जो मिल रहा है तो कहीं ना कहीं एक अच्छा टारगेट हिट होता हुआ नजर आ सकता है। अब बात की जाए दोस्तों कंपेरिजन के अंदर तो कंपनी का जो अभी के टाइम स्थान है वो नंबर सात पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों कंपनी का जो मार्केट कैप के दम पर अगर बात की जाए तो जो नंबर है कंपनी का वो थोड़ा नीचे देखने को नजर आएगा। टॉप 25 कंपनियों के अंदर कंपनी का स्थान देखने को मिल रहा है, क्योंकि मार्केट कैप के अंदर दोस्तों कंपनी अभी टाइम जो है काफ़ी नीचे देखने को नजर आ रही है। इससे पहले दोस्तों जो कंपनियां देखने को मिल रही है, एनटीपीसी कंपनी देखने को नजर आ रही है, अडानी ग्रीन देखने को नजर आ रही है, power grid corporation, Adani power, Adani green solution, Tata power consumer, तो ये काफ़ी कंपनियां होने वाली है। तो अभी के टाइम जितना हो सके दोस्तों आंकड़ा जो है लंबे समय के लिए होल्डिंग पे बनाने की आवश्यकता है। मिड टर्म पे प्रॉफिट काफ़ी अच्छा बनने वाला है। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।